Hello everyone, welcome to Maitree Pathshala. Hope you all are safe and healthy. So आज की इस क्लास में मैं आपके साथ शेयर करूंगी क्लास थर्ड की मैथ वर्कशीट का पार्ट टू। पार्ट वन हम इसका ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सो नाउ आज की इस वर्कशीट में हम इसका पार्ट टू डिस्कस करेंगे। ये वर्कशीट आपको फर्स्ट चैप्टर रिवाइज करने में काफ़ी हेल्प करेगी। फर्स्ट चैप्टर जो कि आपका number system से रिलेटेड है, चैप्टर की प्रैक्टिस करने में काफ़ी हेल्प करेगी। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अब हमारे यूटी भी स्टार्ट होने वाले हैं और लगभग बच्चों के स्टार्ट भी हो चुके हैं। सो, आपकी Unit Test की प्रैक्टिस में भी ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगी। सो नाउ फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, read the abacus and write the number and the number name. आपको अबेकस को रीड करना है, देन आपको उसका नंबर लिखना है और फिर आपको उसका नंबर नेम लिखना है। सो, पहला जो हमारा अबेकस है, इस पर हम देखते हैं वंस प्लेस पे कितनी बीट्स हैं। तो वन प्लेस पर है हमारा वन, टेंस पर हमारा है जीरो, हंड्रेड पर है थ्री एंड थाउजेंड पर है टू। तो हमारा ये नंबर क्या हो गया, two thousand three hundred one. Next हमारा अबेकस है, इस पर वंस प्लेस पर है जीरो, टेंस प्लेस पर है one two three four five, five beats है, हंड्रेड पर है वन एंड थाउजेंड पर है one two three four. So ये हमारा नंबर क्या हो गया, फोर थाउजेंड वन हंड्रेड फिफ्टी। हमारे अबेकस पर वंस प्लेस पर है one two three four five six, six beads है, टेंस पर हमारी थ्री है, हंड्रेड पर हमारी टू है एंड थाउजेंड पर है हमारी वन टू थ्री फोर फाइव। तो हमारा नंबर क्या हो गया, five thousand two hundred thirty six. Next question भी हम इसी तरह से सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट हमारा है write the face value and place value of the colour digit. जो डिजिट आपकी कलर्ड है उसकी आपको फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू लिखनी है आगे टेबल में। यहाँ पर हमारा फर्स्ट नंबर है three thousand seven hundred forty five. जो हमारा अलग कलर से जो नंबर लिखा हुआ है हमें उसकी फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू बतानी है। तो सबसे पहले हमें बताना होगा कि जो हमारा सेवन है वो कौन से प्लेस पर है। सेवन हमारा है वंस, टेंस, हंड्रेड, तो सेवन हमारा हंड्रेड प्लेस पर है। हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, हम यहाँ पर हंड्रेड लिख देंगे। उसके बाद बताएंगे सेवन की फेस वैल्यू हमारी सेवन होगी और सेवन के बाद टू डिजिट है तो सेवन की जो प्लेस वैल्यू है वो हमारी हो जाएगी सेवन हंड्रेड। नेक्स्ट हमारा है फोर थाउजेंड थर्टी एट, तो इसमें हमें एट की पहले प्लेस बताना है, फिर उसकी फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू बतानी है। सो एट का हमारा यहाँ पे प्लेस है वंस एंड हमारा जो एट है उसकी फेस वैल्यू होगी एट और जिसकी प्लेस वैल्यू भी हमारी एट होगी क्योंकि एट के बाद कोई भी डिजिट नहीं है। नेक्स्ट हमारा है nine thousand seven hundred eighteen. So हमारा सबसे पहले चेक करेंगे नाइन हमारा कौन से प्लेस पर है, ones, tens, hundred and thousand. So nine हमारा है थाउजेंड प्लेस पर है। नाइन की फेस वैल्यू क्या होगी हमारी नाइन और नाइन के बाद थ्री डिजिट है, सो नाइन के बाद यहाँ पर हम थ्री जीरो लगा देंगे। नेक्स्ट हमारा है सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड फाइव। हमें जीरो की जो फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू बतानी है, जीरो हमारा टेंस प्लेस पर है, हम यहाँ पे लिखेंगे टेंस, इसकी फेस वैल्यू और जो प्लेस वैल्यू है दोनों ही जीरो होंगी। नेक्स्ट हमारा है 1986। यहाँ पे हमें नाइन की प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू बताएंगे। नाइन हमारा सबसे पहले हंड्रेड प्लेस पर है, नाइन की फेस वैल्यू नाइन होगी और नाइन की जो प्लेस वैल्यू है वो होगी हमारी नाइन हंड्रेड, क्योंकि नाइन के बाद टू डिजिट है तो टू जीरो लग जाएगी। नेक्स्ट नंबर है टू थाउजेंड थर्टी सिक्स। थ्री हमारा टेंस प्लेस पर है, थ्री की जो फेस वैल्यू थ्री होगी एंड थ्री की जो प्लेस वैल्यू है वो होगी हमारी थर्टी, क्योंकि इसके बाद सिर्फ एक ही डिजिट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है the number are written in the expanded और शॉर्ट फॉर्म। जो आपको नंबर्स दिए गए हैं, आ, किसी नंबर की आपको शॉर्ट फॉर्म लिखनी है, किसी नंबर की आपको एक्सपेंडेड फॉर्म लिखनी है। पे जो हमारा फर्स्ट नंबर दिया गया है six thousand seven hundred eighty five, so इसे हम एक्सपेंड करके कैसे लिखेंगे। सिक्स के बाद कितने डिजिट है, सिक्स के बाद थ्री डिजिट है तो हम थ्री जीरो लगाएंगे। सेवन के बाद टू डिजिट है तो हम यहाँ पर टू जीरो लगाएंगे। एट के बाद हमारा वन डिजिट है तो वन जीरो लगेगी एंड उसके बाद जो फाइव है उसके बाद कोई डिजिट नहीं है तो फाइव को हम सिंगल ही लिख देंगे। अब इन चारों नंबर्स को हम ऐड करेंगे तो हमारा आंसर इसमें यही आएगा। एक तरीका आप इस तरह से भी इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि जिस तरह से आप इसको रीड कर रहे हैं, यदि आपको अच्छे से रीड करना आता है तो आप इजीली उसको एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे कि हमने बोला six thousand seven hundred eighty five, six thousand seven hundred eighty five, इस तरह से हम इन्हें लिख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है, यहाँ पे एक्सपेंडेड फॉर्म दी गई है, हमें इसकी शॉर्ट फॉर्म लिखनी है। सो हम इसे सबसे पहले रीड करेंगे फोर थाउजेंड टू हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, तो हम सीधा लिख देंगे four thousand two hundred ninety six. Next हमारा है three thousand three hundred twenty seven, three thousand three hundred twenty seven number को हमें एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखना है। सो नाइन के बाद हमारे थ्री डिजिट है तो थ्री जीरो लगेगी। नेक्स्ट नाइन के बाद टू डिजिट है, उससे नेक्स्ट के बाद वन डिजिट है एंड then हमारा नाइन आएगा। Nine thousand nine hundred ninety nine, thousand seventy one. So यहाँ पर हम ऐसे लिख देंगे इसको फाइव थाउजेंड सेवेंटी वन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है राइट द प्रीडिसेसर ऑफ। आपको इन नंबर्स का प्रीडिसेसर लिखना है। तो प्रीडिसेसर का मतलब क्या होता है कि जो नंबर आपका गिवन है उससे जस्ट बिफोर जो नंबर होगा वो होगा आपका प्रीडिसेसर। तो प्रीडिसेसर को निकालने के लिए जो नंबर आपको दिया गया है उसमें से हम वन को माइनस कर देंगे। यदि हम six thousand three hundred forty five में से वन को माइनस करते हैं तो हमारा आंसर आएगा six thousand three hundred forty four. So ये हमारा क्या हो गया, प्रीडिसेसर हो गया। प्रीडिसेसर निकालने के लिए आपको सिर्फ वन को माइनस करना होता है। जो नंबर आपको गिवन है उससे पीछे वाला जो नंबर होगा वो आपका प्रीडिसेसर होगा, मीन्स आपको एक नंबर को सब्ट्रैक्ट करना है। इसी तरह से यदि हम इसमें से एक को माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा three thousand one hundred seventy one, two two thousand five hundred thirty one, Nine thousand eight hundred sixteen, five thousand four hundred sixty nine. Last हमारा है फोर थाउजेंड। यदि आप फोर थाउजेंड में से वन को माइनस करते हैं तो हमारा आएगा three thousand nine hundred ninety nine. Next हमारा क्वेश्चन है राइट द सक्सेसर ऑफ. आपको इन नंबर्स का सक्सेसर लिखना है। सक्सेसर में आपको क्या करना होता है कि जो नंबर आपको गिवन है के जस्ट आफ्टर जो नंबर आएगा वो होगा हमारा सक्सेसर। सो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इन सभी नंबर्स में वन को ऐड कर देंगे। आप वन में ऐड भी कर सकते हैं और आप इसको डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारा है seven thousand nine hundred ninety nine में यदि आप वन को ऐड कर देते हैं तो आपका आ जाएगा फिर एट थाउजेंड। यहाँ पर आप वन को ऐड करेंगे तो आपका आएगा eight thousand one hundred seventy four, three thousand one hundred one, thousand seven hundred forty nine में यदि वन ऐड करेंगे तो हमारा हो जाएगा six thousand seven hundred fifty. Next हमारा क्वेश्चन है write the predecessor and successor of the smallest three digit number. सबसे छोटा आपका थ्री डिजिट नंबर है, उसका आपको सक्सेसर निकालना है और प्रीडिसेसर निकालना है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका थ्री डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है। जो हमारा क्वेश्चन है इसमें हमें स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर बताना है। तो सबसे स्मॉलेस्ट हमारा थ्री डिजिट नंबर है हंड्रेड। हंड्रेड में से जब हम वन को माइनस करेंगे तो हमारा आएगा नाइन्टी नाइन। ये हमने प्रीडिसेसर निकाल लिया। और जब हमें सक्सेसर निकालना होता है तो हम उसमें वन ऐड करते हैं। जब हमने हंड्रेड में वन को ऐड किया तो हमारा आ गया वन हंड्रेड वन, ये हमारा हो गया सक्सेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी हमें इसी तरह से फोर डिजिट के स्मॉलेस्ट नंबर का प्रीडिसेसर एंड सक्सेसर निकालना था। सो, यहाँ पर हमारा फोर डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा, वन थाउजेंड। जब आप वन थाउजेंड में से वन को माइनस करते हैं प्रीडिसेसर निकालने के लिए तो आपका आंसर होगा नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन। और जब आप उसका सक्सेसर निकालते हैं तो सक्सेसर को निकालने के लिए आपको वन को ऐड करना होता है, सो आपका आंसर होगा वन थाउजेंड वन। क्वेश्चन में आपको नंबर्स को कंपेयर करना है और नंबर्स को कंपेयर करके उसके अकॉर्डिंग आपको less than, greater than and equal to का साइन लगाना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें आपको दिख रहे होंगे इसमें हमारे फोर डिजिट है और इसमें हमारे हैं थ्री डिजिट। तो इसमें तो आपको नंबर्स को कंपेयर करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, आपने सीधा इनके डिजिट्स को काउंट कर लिया। सो, हमारे थ्री डिजिट बड़े होते हैं या फोर डिजिट बड़े होते हैं, तो हमारे फोर डिजिट है वो ज्यादा होते हैं। सो, हमारा जो इसमें साइन है वो इस तरह से लगेगा, जो नंबर हमारा बड़ा होगा उसकी तरफ इसका फेस, इसका जो माउथ है वो ओपन होगा। सो नेक्स्ट नंबर्स भी हमारे इसी तरह से हैं, इसमें हमारे फोर डिजिट है, इसमें हमारे थ्री डिजिट है। तो हमारा नंबर कौन सा बड़ा होगा, nine thousand one hundred seventy eight. Next question हमारा, इसमें देखना हमारे चारों डिजिट बिल्कुल सेम है, सो यहाँ पर हमारा इक्वल टू का साइन लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इसमें हमारे थ्री डिजिट है और यहाँ पर हमारे फोर डिजिट है, सो फोर डिजिट वाला नंबर हमारा बड़ा होगा, इसलिए हम यहाँ पर इस तरह से ये निशान लगा देंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है राइट इन असेंडिंग ऑर्डर। आपको इन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। असेंडिंग ऑर्डर में नंबर्स को लिखना होता है स्मॉल टू बिग। तो सबसे पहले हम इन नंबर्स को कंपेयर करेंगे, कौन सा नंबर इसमें सबसे छोटा है। पहले हम इसकी फर्स्ट डिजिट को कंपेयर करेंगे, seven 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 and seven. First digit इनकी सेम है तो हम सेकंड डिजिट पे फिर जाएंगे। सो यहाँ पर है two two nine and zero. तो सबसे फर्स्ट नंबर तो हमारा यही होगा, इसमें जीरो वाली सबसे छोटा नंबर ये हो गया। सेकंड में हम देख रहे हैं कि इसमें हमारा टू टू सेम है, नेक्स्ट हमारा नाइन नाइन भी सेम है, लेकिन उसके बाद हमारा एट है और जीरो है। सो जीरो वाला नंबर हमारा छोटा होगा, ये हमारा टू नंबर पे आएगा, ये हमारा थ्री नंबर पे और ये होगा हमारा फोर नंबर पे। सो हम इसको इस तरह से इन लैडर्स पर लिख लेते हैं। सबसे पहले है सबसे छोटा नंबर, उसके बाद उससे बड़ा नंबर सेवन थाउजेंड नाइन्टी, उसके बाद उससे बड़ा नंबर seven thousand two hundred ninety eight, then हमारा सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी। क्वेश्चन में भी हम इसी तरह से फर्स्ट डिजिट को कंपेयर करेंगे। सो यहाँ पर eight nine six and six, जो हमारा फर्स्ट डिजिट है वो सेम हो गया है दोनों का सिक्स सिक्स। तो हम इसकी नेक्स्ट डिजिट को कंपेयर करेंगे eight and nine. So eight हमारा छोटा होता है, फर्स्ट नंबर पर ये आएगा, सेकंड नंबर पर हमारा आएगा ये, एंड थर्ड नंबर पर होगा हमारा एट एंड लास्ट होगा हमारा नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एटी। सो अब इन नंबर्स को हम अरेंज करके लिख देते हैं। सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड नाइन्टी, सेकंड होगा हमारा सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी, थर्ड होगा हमारा eight thousand nine hundred sixty and fourth होगा हमारा नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एटी। नेक्स्ट हमारा है राइट इन डिसेंडिंग ऑर्डर। आपको इन नंबर्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। सो डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखने का मतलब होता है आपको बिग टू स्मॉल, सबसे पहले बड़ा नंबर और सबसे लास्ट में सबसे छोटा नंबर आएगा आपका। सो इसमें सबसे बड़ा नंबर है हमारा six seven eight one. So eight हमारा क्या आ रहा है, सबसे बड़ा नंबर है, सबसे पहले नंबर पर इसको लिखेंगे, सेकंड पे हम लिखेंगे इसको। थर्ड में हम देख रहे हैं कि फर्स्ट टू डिजिट हमारी सेम है तो हम थर्ड डिजिट को कंपेयर करेंगे। थर्ड नंबर पर यहाँ पर फाइव है, फोर है, फाइव हमारा बड़ा होता है सो थर्ड नंबर पर इसे लिखेंगे एंड फोर नंबर पर हम इसे लिख लेंगे। फर्स्ट डिजिट को हम कंपेयर करेंगे सेवन फाइव एट एंड सिक्स। तो एट हमारा सबसे बड़ा होता है, फर्स्ट नंबर पर हमारा ये आ जाएगा, उसके बाद सेवन आता है, फिर आता है हमारा सिक्स एंड लास्ट में आता है हमारा फाइव। इस तरह से इन नंबर्स को भी हम लिख लेंगे। तो इस तरह से इन सभी नंबर्स को हम डिसेंडिंग ऑर्डर में बिग टू स्मॉल ऑर्डर में हम इनको अरेंज कर लेंगे। सो, आज की इस वर्कशीट में सिर्फ इतना ही। I hope आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ आई होगी। आपको ये वर्कशीट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दे। Thanks for watching, have a good day.